हलो मिस्ट्रा क्लासेश की तरफ से सभी को नमस्कार देखें किस स्टेट से MBBS करने पर अधिक फाइदा मिलेगा तो देखें उस स्टेट से आप MBBS करें जहाँ पर बांड सर्विस बांड कम से कम हो सर्विस बांड कम से कम हो मतलब कितने साल तक आपको रूरल इलाके में काम करना पड़ेगा इस बात का विशी स्ट्यान रखें तो सर्विस बांड जरूर चेक कर लें और अगर सर्विस मांड आप ब्रेक करते हैं, तो कितना आपको पैसा देना पड़ेगा ये भी देख लें, तो जहां का सबसे कम हो, उस कालिस उस स्टेट से अगर जंबी भी अस करते हैं, तो आपको ज़्यादा फाइदा होगा, और ये अब अपने स्टेट से दूसरे स्टेट में, एड्मीशन हम कैसे ले सकते हैं, 15% आल इंडिया कोटा की काउंसलिंग से, हम दूसरे स्टेट में इंट्री कर सकते हैं, और कोई रास्ता नहीं है इंट्री करने का, या फिर प्राइविट मेडिकल कालिज को स्टेट ऐसा है जो ओपन है, वहाँ तो सर्विस मांड हाई रहता है, तो गवर्बेंट में ही देखे और ट्रियास करिए, आल इंडिया काउंसलिंग से अगर जुबल मिल जाता है कालिज, जहांका सर्विस मांड कम से कम है, तो करतodyबों कम है, झाल से शाविस मांड़ है, तो आपका सर्विस मांड़ बंसार कालिए मांड र gefाका सकती है. जह, तो ऑखया कर फन जाता है, जसक्त करना इंडिया र chooses तो फिर इंडिकल दो जाते हैं, दता Нवबीन से तो जापका करें, या पार दुब trends, ए unleशं़, आह जह